देखिए बच्चों, ऐसा तो नहीं है ना कि ज-, अ, मैंने क्या बताया आपको, मैंने ये बताया है कि जब भी प्लांट के अंदर, अ, वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होता है तो वो बल्क की फॉर्म में होता है, मतलब, अ, थोक की भा-, भाव में होता है, या हम ऐसे कह सकते हैं कि large amount of water molecule, uh, plants के द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है। अब ऐसा तो नहीं है कि जितना भी वाटर एब्जॉर्ब किया जा रहा है वो सारा का सारा प्लांट्स के पार्ट्स में यूज़ हो जाए। भाई ठीक है, प्लांट्स के अंदर बहुत सारी मैकेनिज्म होती हैं, बहुत सारी क्रियाएं होती हैं, फोटोसिंथेसिस होती है, ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो रहा है और आपका गैसेस एक्सचेंज का भी प्रोसेस हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जितना का जितना पानी एब्जॉर्ब कर रहा है प्लांट सारे के सारे पानी को वो यूज़ कर ले। तो जितना पानी उसके प्लांट्स के, अ, पार्ट्स के द्वारा यूज़ किया जाता है वो कर लिया जाता है, लेकिन जो एक्स्ट्रा वाटर उसकी बॉडी में बचता है, प्लांट के अंदर बचता है, वो क्या कर दिया जाता है, उसकी लीव्स के द्वारा थ्रो आउट कर दिया जाता है या रिलीज कर दिया जाता है। तो जो वाटर होता है वो केवल ऐसे ही थ्रो आउट नहीं कर दिया जाता, वो किस फॉर्म में किया जाता है, वेपर की फॉर्म में किया जाता है, with the help of small pores, these are known as stomata. This process is known as transpiration. ठीक है, अब होता क्या है, ट्रांसपायरेशन का जो प्रोसेस है वो कंटिन्यूस प्लांट्स में हो रहा है, फिर ठीक है, कंटिन्यूस प्लांट में हो रहा है। कंटिन्यूस प्लांट्स में यदि ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस होता रहता है तो हमेशा याद रखना कि स्टोमेटा के अंदर एक खासियत होती है कि स्टोमेटा डे के समय तो क्या है, ओपन रहते हैं हमेशा, और नाइट के टाइम क्या है, ये क्लोज होते हैं। ठीक है, नाइट के टाइम क्या है, ये क्लोज होते हैं। अब भैया दिन की बात करते हैं तो दिन में तो भैया कंटिन्यूस क्या है, अ, ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो रहा है, वाटर रिलीज आउट हो रहा है, थ्रो आउट हो रहा है, तो प्लांट को वाटर तो चाहिए ही ना। तो नॉर्मल सी बात है कि एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस भी क्या है, रेगुलर होता रहता है। अब देखिए एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस यहाँ हो रहा है, कंटिन्यूस वाटर जा रहा है लीव्स में जाइलम के थ्रू, और जो लीव्स है वो थ्रो आउट भी कर रही हैं थ्रू स्टोमेटा, और ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो रहा है कंटिन्यूस। अब मुझे एक बात बताइए कि कुछ ना कुछ तो क्या है, लीफ ऊपर से सिग्नल देती होगी ना कि जाइलम को कि क्या है, तुझे वाटर को खींचना है और मुझे देना है ताकि मैं ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस कर सकूँ। नॉर्मल सी बात है ना। भी देखो हमें भूख लगती है तो हमारा पेट हमारे ब्रेन को सिग्नल देता है ना कि चल अब तुझे भूख लग रही है, किचन में भग ले, अपनी मम्मी से खाना लिया, राइट। तो यहीं पर ही जो लीव्स होती हैं वो कुछ ना कुछ तो ऐसा सिग्नल देती होंगी ना जाइलम को कि चल मैं तुझे सिग्नल दे रही हूँ, तू जा जल्दी से, अ, जो रूट की सहायता से एब्जॉर्ब किया गया वाटर है वो मुझ तक पहुँचा, जाइलम तक मुझ तक पहुँचा। तो वो क्या होता है, वो क्या होता है, वो होता है बच्चों Transpirational Pull.
क्या होता है? Transpirational Pull. हमेशा याद रखना, Transpirational Pull किसकी सहायता से लगाया जाता है? प्लांट्स की लीव्स की सहायता से लगाया जाता है। क्यों? क्योंकि प्लांट्स में जो है कंटिन्यूअस डे के टाइम पे ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस होता रहता है, जिस वजह से प्लांट्स की लीव्स को लगातार पानी की ज़रूरत पड़ती रहती है। तो वो क्या करती है, वो जाइलम के ऊपर या रूट्स के ऊपर क्या करती है, एक खिंचाव उत्पन्न करती है, जिसे हम बोलते हैं वाष्पोत्सर्जन खिंचाव या Transpirational Pull, जिसकी सहायता से जो जाइलम होता है वो एक्टिव होता है या एक्टिव हो जाता है और वो क्या करने लगता है, कंटिन्यूअस एब्जॉर्ब किए गए वाटर को किसको ट्रांसफर करने लगता है, लीव्स को ट्रांसफर करने लगता है। इतनी बात आप लोगों को समझ में आई कि Transpirational Pull क्या है या ट्रांस वाष्पोत्सर्जन खिंचाव क्या है। Transpirational Pull एक टाइप का खिंचाव है जो किससे किस पे लगाया जाता है, प्लांट्स की लीव्स की सहायता से प्लांट्स के रूट पर और जाइलम पे लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है? ताकि कंटिन्यूअस वो वाटर को एब्जॉर्ब कर सकें और लीव्स को दे सकें। किसके लिए? ट्रांसपायरेशन के पुल के लिए। Is that clear? आगे चलते हैं। अब देखिए, लगातार पानी दिया जा रहा है, लगातार लीव्स की सहायता से ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। तो हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना कि जो वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक चैन में, एक सीक्वेंस में क्या है, ट्रांसपोर्ट होते हैं लीव्स तक, ताकि जो ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस है वो कंटिन्यूस होता रहे। मतलब किसी भी टाइप से ट्रांसपायरेशन के प्रोसेस में डिस्टर्बेंस क्रिएट ना हो। इस वजह से जो एच टू ओ मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो जो एच टू ओ मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हमेशा एक सीक्वेंस में क्या है, ट्रांसपोर्ट होते हैं, या हम कह सकते हैं कि जो एच टू ओ मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक कॉलम में क्या है, ट्रांसपोर्ट होते हैं लीव्स तक। क्यों? ताकि जो ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस है वो कंटिन्यूस या लगातार होता रहे। देखिए ऐसे समझ के चलिए कि मान लीजिए आपको कोई टॉपिक लर्न करना है, आप बहुत शिद्दत से उस टॉपिक को लर्न कर रहे हैं, लेकिन क्या है, कभी आपके पापा आ जाते हैं आपसे खाना पूछने के लिए, कभी आपकी मम्मी आपसे दूध पूछने के लिए आ जाती है, कभी आपका कोई फ्रेंड है आपको कॉल कर देता है कुछ पूछने के लिए, तो क्या है, आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट होगा या नहीं होगा? जो फ्लो आपका बना हुआ था आपके टॉपिक को लर्न करने के लिए वो टूटेगा नहीं टूटेगा? टूटेगा ना। तो ऐसा ही कुछ होता है प्लांट्स के अंदर भी। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कंटिन्यूस क्या है, ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो रहा है। अब यदि किसी वजह से क्या है, ये जो मॉलिक्यूल्स यदि सीक्वेंस में नहीं चलते हैं, एक फ्लो में नहीं चलते हैं, तो ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस क्या है, डिस्ट्रैक्ट होगा या नहीं होगा? तो इस वजह से क्या होता है कि जो एच टू के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक सीक्वेंस में फॉलो, फ्लो करते हैं या एक कॉलम में फ्लो करते हैं, ताकि जो लीव्स के द्वारा ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस है वो कंटिन्यूस होता रहे, किसी भी टाइप का डिस्टर्बेंस क्रिएट ना हो। इतनी बात समझ में आई है? अब देखिए, अब ये लगातार हो रहे हैं, लेकिन सपोज that हम ऐसे क्या सोच के चलते हैं, मान लीजिए ये चैन टूट जाए, किसी भी वजह से चैन टूट जाए और जो फ्लो है क्या है वो बिगड़ जाए, डिस्ट्रैक्ट हो जाए, तो ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस भी डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाएगा ट्रांसपायरेशन के प्रोसेस में। तो होता क्या है, इसके लिए इसके लिए इन एच टू ओ मॉलिक्यूल्स के बीच एक टाइप का फोर्स प्रेजेंट होता है, एक टाइप का फोर्स प्रेजेंट होता है जिसे हम कहते हैं कोहेशन फोर्स, जिसे हम कहते हैं कोहेशन फोर्स, कोहेशन फोर्स, जिसकी सहायता से जो दो मॉलिक्यूल्स हैं आपस में क्या है, कनेक्ट होते हैं और एक कॉलम में ही, एक कॉलम में ही अरेंज होकर क्या करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस करते हैं। ठीक, तो हमेशा ध्यान रखना ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस जो है प्लांट्स के अंदर लगातार होता रहे, इसके लिए जो एच टू ओ का ट्रांसपोर्टेशन है वो एक सिक्वेंस में होता है। जो एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक सिक्वेंस में या एक कॉलम की फॉर्म में क्या है, ट्रांसपोर्ट होते हैं। इसके लिए ताकि ये कॉलम की फॉर्म में अरेंज रहें, दो एच टू ओ मॉलिक्यूल्स के बीच एक फोर्स वर्क करता है जिसे हम बोलते हैं कोहेशन फोर्स। ठीक है, अब ये बात तो समझ में आ गई कि यदि हमें सीधे सीधे फ्लो हो रहा है और चैन ना टूटे, इसके लिए एक फोर्स जो है यहाँ पे वर्क कर रहा है। लेकिन सपोज that चैन टूट जाए किसी भी वजह से, तो एच टू ओ मॉलिक्यूल इधर भी तो बिखर सकते हैं, इधर भी तो बिखर सकते हैं। तो इसलिए ताकि ये लाइन ना टूटे, ये सीक्वेंस ना टूटे, तो जाइलम की वॉल वॉल में और इन एच टू ओ मॉलिक्यूल्स के बीच में एक और फोर्स वर्क करता है जिसे हम बोलते हैं एडहेसन फोर्स। ठीक है, एडहेसन फोर्स। तो हमने क्या पढ़ा, हमने यहाँ पर ये पढ़ा कि ट्रांसपायरेशन के प्रोसेस करने के लिए हमें Transpirational Pull की ज़रूरत पड़ती है, Transpirational Pull की ज़रूरत पड़ती है। Transpirational Pull जो है किससे किसकी तरफ लगाया जाता है, लीव्स के द्वारा लगाया जाता है, किस किस की तरफ, जाइलम के लिए और रूट्स के लिए, ताकि वो क्या कर सके, वाटर को एब्जॉर्ब करके लीव्स की तरफ ट्रांसफ़र कर सके। ठीक है, ट्रांसपायरेशन का जो प्रोसेस है वो कंटिन्यूस होता रहे, इसके लिए जो एच टू ओ मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक कॉलम में क्या है, कॉलम में क्या है, ट्रांसपोर्ट होते हैं, कॉलम में ट्रांसपोर्ट होते हैं। इसके लिए यहाँ पर दो टाइप के फोर्स हमारे पास अवेलेबल हैं, कौन-कौन से, एक तो होता है कोहेशन और एक होता है एडहेसन। ठीक है, एडहेसन। यदि हम कोहेशन फोर्स की बात करते हैं तो ये फोर्स प्रेजेंट होता है between two molecules of H two O. यदि हम एडहेसन की बात करते हैं तो ये फोर्स होता है between wall of xylem and H two O molecule. ठीक है, यहाँ हम क्या बात कर रहे हैं, हम फोर्स की बात कर रहे हैं, फोर्स की बात कर रहे हैं जो किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है, प्लांट में ट्रांसपायरेशन के प्रोसेस को कराने के लिए। या दो टाइप की फोर्स हमने देखा, कोहेशन फोर्स और एडहेशन फोर्स। जो कोहेशन फोर्स है ये प्रेजेंट होता है दो वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच, ताकि जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं आपस में कनेक्ट रहें और एक कॉलम में अरेंज होकर क्या करें, फ्लो करें, ताकि जो ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस है वो लीव्स में कंटिन्यूस होता रहे, ठीक है। और एडहेसन फोर्स कहाँ प्रेजेंट होता है, जाइलम की वॉल के और एच टू मॉलिक्यूल्स के बीच में, ताकि जो मॉलिक्यूल्स हैं वो इधर उधर दाएं बाएं ना गिरे, ठीक है। आई बात समझ में? इतनी चीज़ें आप लोगों को क्लियर है। हमने क्या क्या पढ़ लिया है, Transpirational Pull के बारे में पढ़ा है, थोड़ा सा ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस भी यहाँ हमने सीखा है, और थोड़ा सा हमने किसके बारे में जाना है, टू टाइप्स ऑफ फोर्स के बारे में जाना है जो रेस्पॉन्सिबल होते हैं प्लांट में ट्रांसपायरेशन की क्रिया को कराने के लिए, ठीक है। इतनी बात आप लोगों को क्लियर है। अब देखिए रूट प्रेशर की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। रूट प्रेशर कहीं ना कहीं एक और वर्क करती है प्लांट के अंदर, regeneration of H two molecule column, ठीक है। क्या होता है कि मैंने अभी बताया ना कि कभी-कभी ऐसा होता है कि डे के टाइम जब लगातार कंटिन्यूस क्या है प्रोसेस होता रहेगा होता रहेगा, तो भी कभी ना कभी तो ऐसी कोई कैपेसिटी आएगी ना प्लांट के अंदर जो एच टू मॉलिक्यूल का कॉलम चल रहा है कि वो कॉलम जो है ब्रेक डाउन हो जाता है, वो कॉलम क्या है ब्रेक डाउन हो जाता है। तो डे के टाइम में जब लगातार क्या है ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस होता रहता है तो कॉलम ब्रेक डाउन हो जाता है। तो नाइट के टाइम, नाइट के टाइम क्या होता है, नाइट के टाइम में जब ये स्टोमेटा बंद हो जाते हैं, जब ये स्टोमेटा क्या है क्लोज हो जाते हैं। अब मैं वो कंडीशन दिखा रही हूँ जब स्टोमेटा यहाँ पे क्लोज हो गए हैं, तो ये कौन सी कंडीशन है बच्चों, ये नाइट की कंडीशन होगी। नाइट की कंडीशन में जब स्टोमेटा क्लोज हो जाते हैं तो क्या है, ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस रुक गया। अब जब ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस नहीं होगा तो भाई नॉर्मल सी बात है, रूट तो क्या है अपना काम करेगी, एब्जॉर्ब तो करेगी वो वाटर को, तो एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस होता रहेगा होता रहेगा होता रहेगा, लेकिन वहाँ ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस तो हो नहीं रहा है। तो यहाँ पर जो रूट प्रेशर लगती है, वाटर मॉलिक्यूल ऊपर की तरफ चढ़ते रहते हैं, तो वो क्या करते हैं, जो वाटर मॉलिक्यूल इधर उधर तितर बितर बिखर गए होते हैं वो उनको एक सीक्वेंस में अरेंज करना शुरू कर देते हैं। क्यों? क्योंकि नीचे से जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो तो ट्रांसपोर्ट हो ही रहे हैं ना ऊपर की तरफ, चाहे ऊपर ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो चाहे ना हो। तो यहाँ पर जो है जो ब्रेकडाउन हो चुका था यहाँ पे कॉलम वाटर मॉलिक्यूल का, वो क्या है रीजनरेट हो जाता है, लेकिन कब होगा, नाइट के टाइम होगा, ठीक है। एक बात आप लोगों को याद रखनी है कि ब्रेकडाउन हो गया यहाँ पे जो है रीजनरेट हो गया, किसकी सहायता से हुआ, रूट प्रेशर की सहायता से हुआ, क्योंकि यहाँ पर एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस तो हो रहा था, लेकिन हमने क्या देखा भी एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस हो रहा है तो वाटर तो क्या है कलेक्ट होगा प्लांट के अंदर, और ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो नहीं रहा है, तो जो एक्स्ट्रा वाटर है प्लांट के अंदर वो कहाँ से रिलीज आउट होगा, कहाँ से थ्रो आउट होगा। तो राइट नाइट के टाइम क्या होता है, इन लीव्स की सरफेस पर छोटे छोटे पोर्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं हाइडाथोड्स, हाइडाथोड्स, ठीक है, हाइडाथोड्स। ये जो पोर्स होते हैं इनके ऊपर जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो छोटे-छोटे वाटर ड्रॉप की फॉर्म में क्या है रिलीज आउट हो जाते हैं फ्रॉम दी प्लांट्स। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं गटेशन।
गटेशन, ठीक है। देखिए होता क्या है, जब नाइट के टाइम में स्टोमेटा क्लोज होते हैं, स्टोमेटा क्लोज होते हैं, ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो नहीं रहा है, लेकिन वाटर तो एब्जॉर्ब किया जा रहा है ना प्लांट्स के थ्रू, ठीक है। तो अब क्या है भी, वाटर एब्जॉर्ब किया जा रहा है, जो प्लांट्स हैं वो अपनी बाकी एक्टिविटीज़ तो कर रहे हैं ट्रांसपायरेशन के अलावा। अब जो कहीं ना कहीं हमें वाटर को थ्रू आउट तो करना है ना प्लांट की बॉडी से, तो अब छोटे छोटे पोर्स और प्रेजेंट होते हैं लीफ की सरफेस पर, जिन्हें हम बोलते हैं हाइडाथोड्स, ठीक है। हाइडाथोड्स पर क्या होता है, नाइट के टाइम में जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो छोटे छोटे जल के ड्रॉप की फॉर्म में क्या है, जो है सराउंड हो जाते हैं लीफ के चारों तरफ। तो जल की बूंदों की फॉर्म में जो वाटर किसकी बॉडी के बाहर से एग्जिट हो रहा है, प्लांट की बॉडी के बाहर एग्जिट हो रहा है, लीफ की सरफेस से एग्जिट हो रहा है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं गटेशन या ग्यूटेशन, ठीक है। याद रखना है कि इस टाइम इस वाटर ड्रॉप में, इस वाटर ड्रॉप में वाटर तो है, लेकिन वाटर के साथ साथ और क्या है, मिनरल भी है। आई बात समझ में, मिनरल भी है, जिस वजह से इस वाटर ड्रॉप का जो कलर होता है बच्चों वो होता है येलोइश, ठीक है, हल्के हल्के येलोइश कलर के होते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, मिनरल भी प्रेजेंट होता है। जो वाटर थ्रू आउट हो रहा है ग्यूटेशन के प्रोसेस के या गटेशन के प्रोसेस के थ्रू, ये कैसा होता है, येलो कलर का भी होता है, या जो वाटर ड्रॉप है वो येलो कलर की भी होती है, ठीक है। लेकिन ये जो प्रोसेस होता है वो केवल कैसा होगा, नाइट के टाइम होगा। क्यों? क्योंकि डे के टाइम होगा ही नहीं। डे के टाइम तो ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस हो रहा है, उस प्रोसेस के थ्रू वाटर थ्रू आउट हो रहा है प्लांट की बॉडी के बाहर, ठीक है। तो यहाँ पे हमने दो चीज़ें पढ़ी। यहाँ पर हमने Transpirational Pull में क्या पढ़ा, यहाँ पर हमने एक तो ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस को समझा। ट्रांसपायरेशन के प्रोसेस के थ्रू यदि वाटर बॉडी के बाहर एग्जिट हो रहा है, प्लांट की बॉडी के बाहर एग्जिट हो रहा है, तो वो वेपर की फॉर्म में होता है थ्रू स्टोमेटा। लेकिन ये होता कब है, डे के टाइम, जब स्टोमेटा ओपन होते हैं। लेकिन यदि हम नाइट की बात करते हैं तो नाइट में स्टोमेटा क्लोज होते हैं, लेकिन एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर का प्रोसेस तो प्लांट के अंदर हो रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ वाटर को तो हमें क्या है, बाहर निकालना पड़ेगा प्लांट से। तो यदि आप लोगों ने कभी ध्यान भी दिया हो, कभी ध्यान देना यदि नहीं दिया है, तो सुबह के टाइम जब आप अर्ली मॉर्निंग में एकदम देखेंगे ना, तो लीफ की जो सरफेस होती है उसके चारों तरफ छोटी छोटी क्या है, जल ड्रॉप्स, वाटर ड्रॉप्स पाई जाएंगी। तो क्या होता है, जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो अर्ली मॉर्निंग में या नाइट के टाइम में जब स्टोमेटा क्लोज होते हैं, ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस ना के बराबर होता है, तो जो वाटर होता है वो इन छोटे छोटे पोर्स की सहायता से, जिन्हें हमने क्या बोला था, हाइडाथोड्स बोला था, इनकी सहायता से ग्यूटेशन का या गटेशन का प्रोसेस करते हुए क्या है, लीफ की सरफेस पे कलेक्ट हो जाते हैं। छोटे छोटे जल ड्रॉप्स या वाटर ड्रॉप्स क्या है, कलेक्ट हो जाती हैं। लेकिन ये कैसी होती है, हल्की हल्की येलोइश कलर की होती हैं। क्यों? क्योंकि इसमें वाटर के साथ मिनरल भी प्रेजेंट होती है। आई बात समझ में, इतनी बात आप लोगों को समझ में आ गई है। यहाँ हमने क्या पढ़ रहा पढ़ा है आज, हमने एसेंट ऑफ सैप में हमने यहाँ पर दो चीज़ें पढ़ी हैं कि रूट प्रेशर हमें अप्लाई करना पड़ता है एसेंट ऑफ सैप के प्रोसेस को करने के लिए।
दूसरा हमें क्या अप्लाई करना पड़ता है, Transpirational Pull अप्लाई करना पड़ता है।
हाँ तो बच्चों, हम यहाँ पे अब फाइनली डिस्कस कर चुके हैं Transpirational Pull के बारे में। I hope so कि आपको यहाँ तक की कहानी समझ में आ गई होगी। अब हमने जो स्टार्टअप किया था कहाँ से, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन से, मैं थोड़ा वहाँ से लेके यहाँ तक का आपको टॉपिक के बारे में बता देती हूँ कि हमने क्या-क्या चीज़ें जो है पढ़ ली हैं, ताकि नेक्स्ट लेक्चर में आपको ये चीज़ क्लियर हो जाए कि अब हमें पढ़ना क्या है। ठीक है, तो चलिए जल्दी से हम एक क्विक सा रिविज़न देख लेते हैं। देखिए, जब हमने लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन शुरू किया था तो उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जो लंबे लंबे पेड़ होते हैं उनमें यदि हमें नीचे से ऊपर की तरफ मिनरल और वाटर को ट्रांसपोर्टेशन, मिनरल एंड वाटर का ट्रांसपोर्टेशन करना है या ऊपर से जाइलम का, सॉरी, फूड पार्टिकल्स का ट्रांसपोर्टेशन करना है, तो इन चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए लंबे प्लांट्स में या टॉल प्लांट्स में हमें <clears throat> लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत पड़ती है। फिर हम लोगों ने पढ़ा था कि लॉन्ग डिस्टेंस जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो एक स्पेशल टाइप ऑफ टिश्यूज़ के द्वारा होता है, जिन्हें हमने नाम दिया था जाइलम एंड फ्लोएम। ठीक है, फिर हम लोगों ने देखा था कि बेसिकली ये चीज़ें तो आप जानते हैं, जो जाइलम है वो मेनली ट्रांसपोर्ट करता है एक तो वाटर को और मिनरल को। ठीक है, लेकिन यदि हम फ्लोएम की बात करते हैं तो ये ट्रांसफ़र करते हैं, ये ट्रांसपोर्ट करते हैं किसको, फूड पार्टिकल्स को, फूड पार्टिकल्स को। तो ओवरऑल हम दो, हम लोगों ने देखा कि जाइलम जो है ये हमेशा वर्क करेंगे, ये हमेशा वर्क करेंगे डाउनवर्ड टू अपवर्ड। ठीक, और यदि हम फ्लोएम की बात करें तो जस्ट अपोजिट कर दीजिए, अपवर्ड टू डाउनवर्ड। ठीक, इसके बाद फिर हम लोगों ने देखा कि हाँ चलो भैया ये चीज़ तो हमें समझ में आ गई है कि ट्रांसपोर्टेशन का जो प्रोसेस है वो जाइलम एंड फ्लोएम के थ्रू हो रहा है, किसमें, लंबे लंबे प्लांट्स में। लेकिन अब ये चीज़ें जब हो रही हैं तो हमें किसी ना किसी पाथवे की ज़रूरत पड़ती है जिसके थ्रू जो जाइलम है और जो फ्लोएम है वो अपने अपने काम को कंप्लीट करते हैं। तो वो पाथवे हमने दो टाइप के पढ़ लिए। कौन कौन से पाथवे होते हैं, एक तो होता है आपका एपोप्लास्ट पाथवे और एक होता है आपका सिम्प्लास्ट पाथवे। इन पाथवे में मैंने आप लोगों को डिफरेंस ये बताया था, दोनों ही पाथवे जो है बेसिकली एच टू ओ के ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं। ठीक है, <clears throat> लेकिन हम लोगों ने देखा था कि मेनली प्लांट में यदि हम ट्रांसपोर्टेशन के प्रोसेस को समझते हैं तो मेनली जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो किसके थ्रू ट्रांसपोर्ट होते हैं, एपोप्लास्ट पाथवे के थ्रू ट्रांसपोर्ट होते हैं। इसका रीज़न मैंने आप लोगों को बताया था कि जो एपोप्लास्ट पाथवे होता है, एक तो वो कैसा होता है, एक तो बच्चों ये पाथवे जो होता है ये बहुत ही फास्ट होता है, इसकी जो स्पीड होती है वो फास्ट होती है। दूसरी बात मैंने आप लोगों को बताई थी कि एपोप्लास्ट पाथवे में कम टाइम लगता है, तो इसमें जो टाइम लगता है वो कैसे लगता है, कम लगता है, ठीक। और तीसरी बात मैंने आप लोगों को बताई थी इसमें किसी भी टाइप का क्या है, बैरियर किसी भी टाइप का फेस नहीं करना पड़ता है किसको, एच टू मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट होने के लिए, जिस, जिस वजह से जो बेसिकली एच टू जो ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं वो किसकी सहायता से करते हैं, एपोप्लास्ट पाथवे से करते हैं।
यदि हम सिम्प्लास्ट की बात
लेकिन यदि हम करते हैं तो सिम्प्लास्ट का जो प्रोसेस है वो स्लो होता है। टाइम की बात करें तो ये ज़्यादा टाइम जो है टेक करता है, लेता है as comparison to apoplast pathway. और यदि हम बैरियर की बात करें तो इसमें बैरियर को इसे फेस करना पड़ता है, इसमें जो बैरियर्स हैं वो प्रेजेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि जो एपोप्लास्ट पाथवे होता है उसमें जो वाटर ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस होता है। इसी के साथ हमने ये देखा था कि एपोप्लास्ट जो पाथवे है उसमें जो वाटर होता है वो ट्रांसपोर्ट कैसे करता है, या तो सेल के बीच में जो इंटरसेलुलर स्पेस होता है उसको क्रॉस करते हुए करेगा या सेल की सेल वॉल को टच करते हुए करेगा। लेकिन यदि हम बात करते हैं सिम्प्लास्ट पाथवे की, तो सिम्प्लास्ट पाथवे में जो वाटर होता है वो ट्रांसपोर्ट होता है सेल के अंदर से, दैट मीन्स सेल के साइटोप्लाज्म को क्रॉस करता हुआ जो वाटर है वो ट्रांसपोर्ट होता है, जिस वजह से साइटोप्लाज्म में बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं, बहुत सारे सॉल्यूट्स प्रेजेंट होते हैं, different type of molecules present होते हैं, जिस वजह से वाटर मॉलिक्यूल को ट्रांसपोर्टेशन के समय बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ बैरियर्स को फेस करना पड़ता है। तो जो सिम्प्लास्ट पाथवे है वो कैसा होता है, स्लो होता है। आई बात समझ में? इसमें मैंने आप लोगों को एक बेसिक डिफरेंस ये बताया था कि जो बेसिकली प्लांट के अंदर ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस है वो एपोप्लास्ट पाथवे से होता है। क्यों? क्योंकि सिम्प्लास्ट पाथवे जो होता है वो कुछ ही टाइम के लिए जो है वाटर ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है। क्यों? क्योंकि जब हमने एनोडर्मिस का स्ट्रक्चर देखा था इनसाइड द रूट स्ट्रक्चर, तो वहाँ हम लोगों ने देखा था कि एनोडर्मिस लेयर जो थी उसमें एक स्ट्रिप पाई जाती है जिसे हमने नाम दिया था कैस्पेरियन स्ट्रिप। याद होगा बच्चों आप लोगों को, यदि आप लोगों ने लेक्चर देखा होगा तो आप लोगों को याद होगा जब हमने एंडोडर्मिस लेयर के बारे में डिस्कस किया था रूट के स्ट्रक्चर में, तो मैंने आप लोगों को बताया था कि एंडोडर्मिस लेयर में एक स्ट्रिप पाई जाती है जिसे हम बोलते हैं कैस्पेरियन स्ट्रिप, ठीक है, कैस्पेरियन स्ट्रिप। अब ये कैस्पेरियन स्ट्रिप क्या कर रही थी, जो कैस्पेरियन स्ट्रिप थी ये जो सेल्स की सेल वॉल थी उसको आपस में क्या कर रही थी, अटैच कर रही थी। जो सेल्स की सेल वॉल थी उसको क्या कर रही थी, अटैच कर रही थी, जिसकी वजह से जो इंटरसेलुलर स्पेस था सेल के बीच वो क्या था, ख़त्म हो गया था, ख़त्म हो गया था, जिस वजह से जो एच टू ओ का मॉलिक्यूल होता है वो सेल के इंटरसेलुलर स्पेस से चाहे क्रॉस नहीं कर पाता है, जिस वजह से उसे एंडोडर्मिस लेयर की सेल्स के अंदर जो है एंट्री करनी पड़ती है। तो इस टाइम, इस कंडीशन में जो एच टू होता है वो ट्रांसपोर्ट होने के लिए एपोप्लास्ट पाथवे को कुछ टाइम के लिए छोड़ देता है और क्या अटेंड कर लेता है, सिम्प्लास्ट पाथवे को अटेंड कर लेता है, ठीक है। इस दैट के लिए ये हमने दो पाथवे पढ़ लिए थे। आ, तो उसके बाद हम लोगों ने ये चीज़ देख ली थी कि हाँ एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर जो है from the root, from the soil through the root हो चुका है। किसके पाथवे से जो है जाइलम तक पहुंच जाते हैं वाटर एंड मिनरल्स, एपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट पाथवे से।
अब हमने नेक्स्ट स्टेप इसमें जो mechanism of absorption of water था उसमें हमने नेक्स्ट स्टेप डिस्कस किया है। क्या डिस्कस किया है? एसेंट ऑफ सैप डिस्कस किया है। एसेंट और सैप का प्रोसेस मैंने आप लोगों को बताया था क्या होता है कि सिंपल सी बात है, जो जाइलम में आ चुके हैं वाटर और मिनरल्स, उन्हें अब प्लांट्स के एरियल पार्ट्स तक कैसे चढ़ाना है या प्लांट के जो एरियल पार्ट्स हैं उन्हें वो कैसे खींचेंगे, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एसेंट ऑफ सैप बोलते हैं। सैप मैंने बताया था, सैप कुछ नहीं है, सैप क्या है, मिक्सचर है किसका, वाटर एंड मिनरल मॉलिक्यूल्स का, ठीक है। यदि हम सेपरेटली बात करते हैं, सेपरेटली बात करते हैं एच टू ओ की और मिनरल मॉलिक्यूल्स की, तो अलग-अलग बात कर लेंगे। लेकिन यदि हम बात करेंगे सैप की, तो सैप का मतलब ये है कि उसमें मिनरल्स के मॉलिक्यूल्स भी होंगे और किसके मॉलिक्यूल्स होंगे, एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स होंगे, तो वो मिलकर क्या बन जाएगा, सैप मिल जाएगा। तो कहने की बात यह है कि जाइलम में जो, आ, वाटर का मॉलिक्यूल और जो मिनरल के मॉलिक्यूल आ, आ चुके हैं वो अब ऊपर एरियल पार्ट में कैसे चढ़ेंगे, ये जो प्रोसेस हम डिस्कस करते हैं या ये जो क्रिया है उसे हम क्या कहते हैं, एसेंट ऑफ सैप बोलते हैं। एसेंट और सैप होने के लिए बेसिकली दो चीज़ें हमें चाहिए होती हैं प्लांट के अंदर, एक होता है Transpirational Pull और एक होता है रूट प्रेशर। रूट प्रेशर जो होता है वो प्लांट्स की रूट में पाया जाता है, लगता किससे है, वाटर मॉलिक्यूल्स के थ्रू लगता है मिनरल्स मॉलिक्यूल की तरफ, ताकि जो मिनरल मॉलिक्यूल्स हैं वो रूट में क्या है, ट्रांसपोर्ट हो जाए, ताकि वाटर के मॉलिक्यूल्स में रूट में ट्रांसपोर्ट हो सके। फिर देन वही जाइलम तक जाएंगे, फिर जाइलम से होते हुए ऊपर की तरफ प्लांट में चढ़ जाएंगे। ट्रांसपायरेशन के पुल हमें ज़रूरत पड़ती है। ट्रांसपायरेशन का पुल जो लगता है वो लगता है ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस होने के लिए। ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस क्या होता है, एक्स्ट्रा वाटर को, अ, लीव्स के द्वारा प्लांट से बाहर एग्जिट कर दिया जाता है in the form of vapour. तो इस प्रोसेस को हमने क्या बोला था, ट्रांसपायरेशन बोला था। किसकी सहायता से होता है, लीव्स की सहायता से होता है। क्यों होता है, क्योंकि लीव्स की सरफेस पर स्टोमेटा पाए जाते हैं, छोटे-छोटे पोर्स पाए जाते हैं जो वाटर को रिलीज करते हैं from the, uh, body of plant, ठीक है। ट्रांसपायरेशन करने के लिए जो लीव्स होती हैं वो जाइलम एंड रूट पर एक, अ, खिंचाव उत्पन्न करती हैं, एक प्रेशर लगाती हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपायर-, Transpirational Pull बोलते हैं, ठीक है। Transpirational Pull लगाना बहुत ज़रूरी है। जब तक Transpirational Pull नहीं लगेगा तब तक जाइलम को, अ, या एक तरीके से कह सकते हैं रूट को पता नहीं चलेगा कि, अ, लीफ को क्या है, नीड है किसकी, वाटर की, ताकि वो अपने ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस कर सके। फिर मैंने आप लोगों को बताया था कि जो ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस होता है बेसिकली कब पाया जाता है, ये पाया जाता है डे के टाइम, ठीक है। ये पाया जाता है डे के टाइम। क्यों, इसका रीज़न बताया था आप लोगों को, क्योंकि जो स्टोमेटा हैं वो डे के टाइम क्या है, ओपन रहते हैं और नाइट के टाइम क्या है वो, अ, क्लोज होते हैं। यदि हम नाइट के टाइम बात करते हैं स्टोमेटा की तो ये कैसे होते हैं बच्चों, क्लोज होते हैं। तो इसीलिए जो, अ, ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस होता है वो डे के टाइम होता है। अब यहाँ हम लोगों ने एक चीज़ और देखी थी, यहाँ हमने एक चीज़ देखी थी क्या, एक गटेशन या ग्यूटेशन का प्रोसेस पाया जाता है, ठीक है। दो प्रोनाउंसिएशन मैं इसे इसलिए बोल रही हूँ कि आ, कुछ इसको गटेशन भी बोलते हैं, कुछ इसको ग्यूटेशन भी बोलते हैं, तो आपको जो सुटेबल लगे आप उस नाम से इसको जान सकते हैं, हाँ, ठीक है। गटेशन का प्रोसेस क्या होता है, देखिए जब रात के टाइम प्लांट के जो स्टोमेटा हैं जो लीव्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, जब वो क्लोज हो जाते हैं तो अब ऐसा तो नहीं है ना कि प्लांट के अंदर एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर या एब्जॉर्प्शन ऑफ मिनरल का जो प्रोसेस है वो रुक जाता है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्लांट कंटिन्यूसली एब्जॉर्ब करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं। अब यदि मान लीजिए कि प्लांट से एक्स्ट्रा वाटर रिलीज नहीं किया जाएगा तो उसके अंदर तो वाटर भरता चला जाएगा जो कि उसके लिए हार्मफुल होगा। तो अब ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस तो हो नहीं रहा है, तो सोचने वाली बात यह है कि एक्स्ट्रा वाटर कैसे रिलीज़ किया जाए। तो होता क्या है, रात के टाइम में लीफ की सरफेस पर ही कुछ और छोटे-छोटे स्पोर, सॉरी पोर्स पाए जाते हैं, जिन्हें हमने नाम दिया था हाइडाथोड्स, ठीक है। क्या नाम दिया था, हाइडाथोड्स, ठीक है, हाइडाथोड्स। ये पोर्स होते हैं, ये भी लीव्स की सरफेस पर ही प्रेजेंट होते हैं या मार्जिन ऑफ लीव्स पे प्रेजेंट होते हैं। तो इनमें होता क्या है, रात के टाइम में या अर्ली मॉर्निंग में जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो स्मॉल स्मॉल वाटर ड्रॉप्स की फॉर्म में इन पोर्स से बाहर क्या है, एग्जिट हो जाता है, ठीक है, एग्जिट हो जाता है। तो लीफ के मार्जिन पर इन छोटी छोटी वाटर ड्रॉप्स का पाया जाना, इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, गटेशन या ग्यूटेशन, ठीक है। बस इस चीज़ को आप लोगों को याद रखना है कि ग्यूटेशन के प्रोसेस में जो वाटर ड्रॉप्स लीफ की सरफेस पर या लीफ की मार्जिन पे पाई जाती हैं वो एक्चुअली में कैसी होती हैं, येलोइश कलर की होती हैं। कैसी होती हैं, येलोइश कलर की होती हैं। क्यों? क्योंकि येलोइश कलर किस लिए होती हैं, क्योंकि इसमें वाटर के साथ साथ और क्या प्रेजेंट होता है बच्चों, मिनरल भी प्रेजेंट होता है। देखिए ग्यूटेशन का जो प्रोसेस है वो कुछ इस तरीके से होता है। सपोज that कि ये कोई लीफ है, ठीक है, ये कोई लीफ है, ये मैंने यहाँ पे लीफ का स्ट्रक्चर बना लिया है। मैंने बोला है कि लीफ के सरफेस पर या लीफ की मार्जिन पर क्या है, ग्यूटेशन के प्रोसेस में छोटे-छोटे वाटर ड्रॉप्स जो हैं आप लोगों को इस तरीके से चमकते मोती की तरह दिखाई देंगे। तभी आप देखना, और आपने देखा भी होगा अर्ली मॉर्निंग में यदि आप किसी प्लांट की लीफ को देखें तो उस पर छोटे छोटी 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 वाटर ड्रॉप्स लीफ की मार्जिन पे पाई जाती हैं। तो ये कैसी होती हैं या किस प्रोसेस के थ्रू बनती हैं, ये बनते हैं ग्यूटेशन के प्रोसेस के थ्रू। और ये वाटर ड्रॉप्स होती हैं और ये कैसी कलर की होती हैं, ये येलो कलर की होती हैं। क्यों? क्योंकि इनमें वाटर और मिनरल दोनों चीज़ें क्या होती हैं बच्चों, प्रेजेंट होती हैं। आई बात समझ में? इतना सब कुछ हमने क्या है आज के लेक्चर में डिस्कस कर लिया है, या मैं ऐसे कह सकती हूँ अभी तक के लेक्चर में डिस्कस कर लिया है। अब इससे आगे का लेक्चर हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, ठीक है। उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं ट्रांसपेरेशन के बारे में, अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, स्टोमेटा कैसे क्लोज होंगे, कैसे ओपन होंगे, ये सब हम डिस्कस करेंगे अब नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। आज के लेक्चर में यहीं ख़त्म करती हूँ। किसी को कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना ध्यान रखिए, वीडियो को देखते रहिए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Best of luck and thanks watching for my video.